आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
How many of the following microbial products are produced by bacteria? यहाँ पे पूछा गया है कि जो जो यहाँ पे प्रोडक्ट्स दिए गए हैं वो किस किस सब्सटेंस या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बने हुए हैं और कौन सा bacteria से बना गया है वो हमें बताना है। तो फर्स्ट है यहाँ पे Citric acid. Citric acid का बात करें तो ये बेसिकली बनता है by the micro organism fungus, और इस फंगस का जो नाम होता है वो है एस्परजिलस नाइगर। एस्परजिलस नाइगर से ही क्या होता है कि Citric acid जो है वो बन के सामने आता है। नेक्स्ट अगर देखें तो नेक्स्ट है Butyric acid, और Butyric acid जो है ये एक ऐसा एसिड है जो कि बेसिकली बनता है bacteria से, और ये जो bacteria से बनते हैं उसका नाम होता है क्लोस्ट्रीडियम, और क्लोस्ट्रीडियम को हम लोग यहाँ पे इसी वजह से लिख लेंगे जो कि यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि जो Butyric acid है, Butyric acid जो है ये bacteria से बनता है और इसको हम लोग सर्कल कर लेंगे। वहीं अगर देखा जाए तो जो Lactic acid होता है, Lactic acid भी बेसिकली बनता है फ्रॉम अ bacteria, और ये जिस bacteria से बनता है वो होता है लैक्टोबैसिलस। और लैक्टोबैसिलस को अगर देखें तो ये एक ऐसा bacteria है जो कि कर्ड में भी फॉर्म करता हुआ नजर आता है। तो इसी हिसाब से हम लोग Lactic acid को भी यहाँ पे सर्कल कर लेंगे। नेक्स्ट है जो कि यहाँ पे Gluconic acid बोला गया है, और Gluconic acid जो है अगर हम लोग ध्यान से देखें तो Gluconic acid बेसिकली बना हुआ होता है बाय the fungus, और जिस फंगस का नाम क्या होता है तो ये बेसिकली बनते हैं वही एस्परजिलस नाइगर, नाइगर नहीं एस्परजिलस के दूसरे स्पीशीज से। वही नेक्स्ट जो है वो हमारा Acetic acid है, और Acetic acid का बात करें तो ये एक ऐसा एसिड है जो कि बनता है किससे, तो बेसिकली ये भी bacteria से बनके हमारा सामने आता है, और जिस bacteria से ये बनता है उसका क्या नाम होता है, तो उसका भी नाम जो है वो क्लोस्ट्रीडियम टाइप का ही होता है, लेकिन स्पीशीज जो है ये दूसरा स्पीशीज होता है। तो इसी हिसाब से हम लोग Acetic acid को भी सर्कल कर लेंगे। तो मेनली यहाँ पे तीन ऐसे हैं जो कि bacteria से बने हुए रहते हैं, तो इसीलिए हम लोग का करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा थ्री, जो कि लास्ट ऑप्शन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।